नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tc Fashion में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि collar किस तरीके से काटते हैं बिना पैटर्न के, ताकि जो है आप पैटर्न भी काटना सीख जाएंगे इससे और collar भी काटना सीख जाएंगे, तो दोनों काम एक साथ हो जाएंगे। तो Shirt series 12 है ये, तो इस वीडियो में हम इसकी कटिंग करेंगे collar की, जो कि आपको स्टेप बाय स्टेप सीखना है। और दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप collar की शुरुआत में बिल्कुल आपने कभी काटा नहीं है तो जो है आप पहले आप हम पेस्टिंग पे काट रहे हैं, लेकिन आप पहले कागज़ पे काटें। क्या है, अगर आपका थोड़ा बहुत गड़बड़ भी हो गया तो आप दोबारा से कागज़ पे काट के अगर आपका पैटर्न बिल्कुल फिक्स हो जाएगा collar का, बिल्कुल सही बैठेगा, तो उसके बाद फिर जो है आप ऐसे करके रख के और लीक लेना पेंसिल या किसी भी चीज़ से, चाक से, और उसके बाद पेस्टिंग से काट लेना। अगर डायरेक्ट आप पेस्टिंग पर काटेंगे और आप पहली बार काट रहे हैं तो जो है आपसे गड़बड़ हो सकता है और उससे जो है आपकी पेस्टिंग ख़राब हो जाएगी सीधे सीधे। और वैसे कागज़ पे काटेंगे अखबार पे तो जो है अखबार ख़राब होगा और उस पर काटना भी सीख जाएंगे। एक बार में काटेंगे नहीं सही आया तो दूसरी बार में काटेंगे, तो इस तरीके से ट्राई करके आसानी से सीख सकते हैं। तो अब जो है हम इसको जो है हमारा collar है 15, तो देखिए collar की जो चौड़ाई है वो हम यहाँ पर पेस्टिंग निकालेंगे 4.5 इंच की। अब देखिए ये 25 सेंटीमीटर पेस्टिंग है, अगर आधा मीटर की हमारी पेस्टिंग होती तो हमारा सीधा सीधा इस तरीके से खड़े में collar बैठ जाता, तो हम फाड़ के निकाल लेते। लेकिन हमारी 25 सेंटीमीटर है तो उसमें जो है इस तरीके से निकालेंगे। अब देखिए यहाँ पर से लगभग जो है आपको 1.5 इंच पीछे से इस तरीके से नाप लेना है। 15 collar है ये, तो 15 के आधे हुए 7.5, तो यहाँ से जो है 7.5 ये इतने रखना है आपको। बाकी इधर साइड में ठोके वगैरह हो जाएंगे, तो 1.5 पौने दो। तो उसके बाद जो है हम इस तरीके से इस पर कट करेंगे और जो है 4.5 इंच का, और ये 4.5 इंच का। तो इस तरीके से जो है हम इसको पेस्टिंग को निकाल लेते हैं। अब देखिए इधर से हमारा एक और collar बैठ जाएगा, तो इसको हटा देते हैं। अब इसको क्या करेंगे, इस पे हम मशीन से सिलाई लगा लेंगे, बीचों बीच में इस तरीके से लगा लें, चाहे आप इधर से लगा लें। तो हम सिलाई लगा लेते हैं, फिर उसके बाद काटेंगे। अगर ऐसे ही काटेंगे तो इधर उधर ये भागेगी, डबल में काटेंगे और जो है ये फिर हमारा गड़बड़ हो जाएगा, collar एक बराबर नहीं आएंगे दोनों पल्ले। तो सिलाई लगाना ज़रूरी होता है, तो वो ज़रूरी आप लगा लें। तो हम इस पर लगा लेते हैं। तो देखिए अब हम काटते हैं collar. तो जब आप सिलाई लगाएं तो आपका बिल्कुल ही यहाँ पर ऐंठना नहीं चाहिए। ऐसा नहीं है इधर साइड में ऐसा करके ऐंठ रहा है, तो ये चीज़ नहीं होना चाहिए, बिल्कुल बराबर बैठना चाहिए। अब हमारा कलर जो है वो है पंद्रह, पंद्रह के आधे हुए हैं साढ़े सात, तो साढ़े सात पे हम निशान लगा लेते हैं। तो देखिए अब जो है इधर साइड से हम जो है आधा इंच लगाएंगे। तो इधर साइड से आधा इंच लगाया, ठोंका बनाएंगे हम जो है एक इंच एक सूत का, और ये निशान लगा लिया। उसके बाद इधर भी हम आधा इंच करेंगे ये चीज़। अब उसके बाद यहाँ से इधर साइड में डेढ़ इंच का ये निशान लगाया हमने। निशान लगाने के बाद जो है हम इसको यहाँ से यहाँ तक ये वाली जो हल्की वाली फंटी है इसको लगाएंगे। ये देखिए दो फंटियाँ होती हैं, तो हल्की वाली हम लगाएंगे इधर से, यहाँ से यहाँ पर मिलाएंगे। अब जो है इसको हम इस तरी अब इसको यहाँ से यहाँ तक फंटी लगाएंगे। ये हमारी क्रॉस में, तो इसको हम थोड़ा सा और क्रॉस करेंगे इस तरीके से। ये हो गई। अब देखिए अब हम इसकी स्टोन जो है वो डेढ़ इंच में एक सूत कम रखेंगे, तो यहाँ पर डेढ़ इंच में एक सूत कम कर दी हमने, और यहाँ पर जो है सवा इंच की रखेंगे। अब उसके बाद जो है यहाँ से यहाँ पर ऐसा करके हम निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर एक बार चेक भी कर लें कि हमारा जो है ज़्यादा यहाँ पर चौड़ाई ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो इसको हम थोड़ा सा यहाँ पर और राउंड देंगे। अब ये ठीक है। अब देखिए ये सीधा सीधा है। अब हम इसको क्रॉस करेंगे हल्का सा, यानी कि दो सूत, तो दो सूत इस तरीके से क्रॉस कर देना है। अब अंदर साइड में देखिए यहाँ पर, अब देखिए यहाँ पर पौन इंच ही आ रहा है ये चीज़, तो इस तरीके से आना चाहिए। बाकी जो स्टोन है हमारी डेढ़ इंच में एक सूत कम, और यहाँ पर जो है सवा इंच है। अब देखिए इधर साइड से हमें जितनी आप क्रॉस करना चाहें उतनी क्रॉस कर सकते हैं, तो हम आधा इंच क्रॉस करेंगे यहाँ पर, और उसके बाद तीन इंच की जो है आप नोक रख सकते हैं। तो को, कोई लोग ज़्यादा रखते हैं, कोई लोग पौने तीन भी रखते हैं, कोई सवा तीन, कोई तीन इंच, तो अपने हिसाब से आप रख सकते हैं। तो उसके बाद जो है हम इसको क्रॉस में करेंगे।
ये हो गया। तो देखिए ये डेढ़ इंच में एक सूत कम है यहाँ पर, तो इसमें क्या है आपको जो है आधा इंच और आपको बढ़ा देना है। तो यहाँ पर हम जो है दो इंच करेंगे इसको, क्योंकि इसमें पैर पर हमारा दबाव जाएगा और तलपट जब हमारा collar जो होता है, देखिए ये जो है ये तलपट होता है हमारा collar, तो इसमें हमारा इतना दबाव इतना चला जाता है। तो इधर साइड में स्टोन हमारी ऐसे करके नहीं आना चाहिए, ऐसे करके, तो ऐसे ही रहे। तो इसलिए ये जो है देखिए हमने दो इंच रखा है, तो इधर बैक साइड में कितना है ये, ये देखिए ये दो इंच पौने दो है। तो इस तरीके से बाकी जो है हमारा थोड़ा दबाव चला जाता है। तो देखिए अब हम फंटी लगाएंगे ये वाली इस तरीके से। तो देखिए बहुत से लोग ये चीज़ सीधी रखते हैं और अगर आप राउंड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप जो है इसको राउंड भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो है हम इसको हल्का सा राउंड दे देते हैं चाहें तो। तो इस पर निशान लगाने के बाद जो है आपको कागज़ पे कटिंग करना है सबसे पहले। तो हम इसको यहाँ से कटिंग करते हैं। जब कटिंग करें तो थोड़ा सा राउंड यहाँ पर अच्छा सा शेप दें। क्या है जब हम शेप देते हैं इस तरीके से पहली बार में पैटर्न पे, तो जो है ठीक से हमारा ज़रूरी नहीं ठीक से आ ही जाए, तो इसलिए जो है इसीलिए सारे जो लोग टेलर होते हैं वो क्या है हर बार जो है मतलब पैटर्न से ही काटते हैं। पैटर्न जो है बनाना लगभग छः महीने में एक बार बना लिया, अगर ख़राब हो गया तो। बाकी जो है उस पर जब काटना होता है तो पैटर्न रखा चुपचाप कलर पे, पेस्टिंग पे और निशान लगा लिया, उसके बाद काट दिया। तो इस तरीके से काटा जाता है। और पैटर्न बनाने में काफ़ी collar ख़राब हो जाते हैं, मतलब दप्तियाँ जो हैं काफ़ी ख़राब होती हैं। और फिर उसके बाद Shirt का collar बैठा के देखा जाता है कि जो है हमारा ठीक से बैठ रहा नहीं बैठ रहा। अगर उसमें कोई कमी होती है तो दोबारा से पैटर्न काटा जाता है। तो अगर वो पैटर्न फिर सही होता है, जो परफेक्ट पैटर्न होता है उसको रखा जाता है, फिर वही इस्तेमाल करते हैं सारे जो दुकान पे टेलर होते हैं इसी तरीके से। तो अगर आप पहली बार Shirt बना रहे हैं तो आपके पास पैटर्न होगा नहीं, तो आपको इसी तरीके से पहले काट लेना है, उसके बाद कागज़ पे सीखना है, उसके बाद फिर काटना है। तो इसीलिए मैंने इसमें आपको निशान लगा के बताया है। अब देखिए हम चाक के ऊपर नहीं काटना है, चाक के अंदर अंदर चलना है हमको। अब हम इसको क्रॉस में करेंगे, तो बीच का हल्का सा कुटका लगाएंगे। तो ये देखिए ये हमारी स्टोन जो है ये हमारी बैठ गई। ये हमारा ठोंका है, चाहे तो आप इधर भी लगा सकते हैं कुटके।
इस तरीके से। तो देखिए फिनिशिंग के साथ बिल्कुल बैठी हुई है। तो अब जो है इसमें भी हम नीचे साइड में कुटका लगा लेंगे। अब हम ऊपर का काटते हैं। तो यहाँ से जो है अब हम इसको अंदर अंदर हमको चलना है चाक से। चाक हो अगर पेन से लगाएं तो पेन से निशान लगा लें। अब यहाँ पर हम हल्की सी कैंची से राउंड देंगे, ये रहा। अब जो है हम इसको क्रॉस करेंगे। तो इसको जो है अब हम इसको खोल देते हैं। तो ये हमारा जो है कलर पैटर्न हो गया। अब इसमें क्या होता है देखिए, इसमें क्या होता है, ये चीज़ जो है हमारी कभी कभार जो है खुदड़ी बुदड़ी हो जाती है, मतलब फिनिशिंग के साथ एक नहीं बैठती है। जैसे कि इस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हल्का सा बी शेप का बना हुआ है, तो हम इसको सेट करेंगे। यही चीज़ें होती हैं सेट करने को। तो तो इधर साइड में हो गया। अब हम इधर साइड भी सेट करते हैं। अब देखिए ठोंका आपको किस तरीके से ये यहाँ पर collar के पास चिपकाया जाता है, ताकि जो हमारी collar की जो नोक है वो ऊपर के लिए ना भागे। जब हम collar पह-, collar की Shirt जैसे पहनते हैं, अभी मैं आपको बताता हूँ ये क्यों चिपकाए जाते हैं। तो इसको इस तरीके से काट लिया। अब हम जो है ये गुलाई देंगे, ये हो गए। देखिए जब हम Shirt पहनते हैं तो जो है हमारे collar इस तरीके से ऐसे करके नहीं भागें, ऐसे करके ऊपर के लिए, तो इसलिए जो है ये ऐसे रहें सीधे इस तरीके से, तो इसीलिए यहाँ पर मोटा करा जाता है ये।
तो ये दो हैं, दोनों नोक के पास चिपकाए जाते हैं। तो देखिए इस तरीके से जो है एक बार आपको बैठा के भी देख लेना है, ये चीज़ें अब आपकी बैठना चाहिए। ऐसा नहीं है बीच में आपने ये चीज़ गहरी कर दी इस तरीके से छांट के, और जो है ये इस तरीके से है, तो जब आप बैठा लेंगे तो जो है ये पेस्टिंग है तो आपके बिल्कुल फिनिशिंग के साथ बैठना चाहिए, जैसे कि ये बैठा हुआ है। देखिए अब इस पर हम ऐसा करके सिलाई लगाएंगे, जब तलपट करके ऐसा करके, तो ये बिल्कुल ही फर्स्ट क्लास बैठ ही जाए, बैठ जाएगा, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर लेकिन अगर आप टेढ़ा वेढ़ा कर दिया ऐसे करके छांटने में ये चीज़, और ये अलग तरीके से कटी हुई है, ये अलग तरीके से कटी हुई है, तो जो है ये बैठेगा नहीं, तो ये गड़बड़ करेगा। तो इस तरीके से जो है आपको काटना है। आप शुरुआत में आप काटेंगे तो हो सकता है आपसे गड़बड़ हो जाए काटने में, तो आपको पहले कागज़ पे काट लेना है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको ये अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर Bell ikon को जरूर प्रेस कर लें। और पिछला वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएगा, आप क्लिक करके देख लीजिएगा। और नेक्स्ट वीडियो में हम इसका कलर चिपकाएंगे और जो है उसके बाद इसको बनाएंगे, तो वो वीडियो भी जरूर देखिएगा। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही Bell ikon को जरूर प्रेस कर लें। चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।